नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। स्वागत करती हूँ अपने सारे दोस्तों का आपके अपने ही चैनल मी Saheli पर। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ नमकीन सेव की रेसिपी, जिसे बना के दिखाऊँगी बचे हुए चावल से। तो आज से पहले आप इस तरीके की रेसिपी ना ही बनाए होंगे, ना ही कभी देखे होंगे, ना ही सोचे होंगे। बचे हुए चावल के तो बहुत सारे रेसिपी आपने ट्राई किया होगा। फ्रेंड्स, एक बार बना के देखें हमारे तरीके से बचे हुए चावल के सेव नमकीन, जिसे आप महीनों स्टोर करके खा सकते हैं और खाने के बाद पता ही नहीं लगेगा कि इसे आपने बचे हुए चावल से बना के तैयार किया है। तो एकदम न्यू रेसिपी है। बनाने से पहले आपको वीडियो पूरा देखना होगा, तभी जाके आपका सेव नमकीन एकदम खस्ता बनेगा। अभी देखिए, इसमें डाल देना है हमें स्वाद के अनुसार नमक। हमारे पास एक कटोरी बचा हुआ चावल है, आपके पास जितना है आप बना सकते हैं। सबसे पहले इसमें नमक डाल दी हूँ स्वाद के अनुसार। अब इसमें हमें डालना होगा थोड़ा थोड़ा करके बाकी का मसाला। तो यहाँ पर डाल दी हूँ आधा छोटा चम्मच जीरा, खड़ा जीरा, भुना हुआ नहीं है, कच्चा जीरा ही है। और इसके साथ ही हमें डाल देना होगा थोड़ा सा हल्दी पाउडर। अब इसमें डाल देती हूँ काली मिर्च का पाउडर। मसाला आप अपने पसंद से इसमें जितना भी चटपटा आप सेव नमकीन बनाना चाहते हैं डाल लीजिएगा। अब ये है धनिया पाउडर, धनिया से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। ये है लाल मिर्ची पाउडर, आप इसके जगह पर दो तीन चार इसमें हरी मिर्ची का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पर ली हूँ आधा छोटा चम्मच अजवाइन। फ्रेंड्स, इसमें डालना है हमें थोड़ा एक पिंच हींग और सारे चीज़ को अच्छे से मिक्स कर देना है। इसमें थोड़ा गरम मसाला भी डालूंगी जिससे इसका स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ के आए। और बचे हुए चावल का नमकीन है तो इसे जब आप मसालेदार थोड़ा चटपटा बनाएंगे तो खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो चलिए इसमें थोड़ा गरम मसाला डाल देती हूँ। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं, हमारी बनाई गई रेसिपी आपको थोड़ा सा भी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। इसी तरीके की रेसिपी हर रोज़ आपके लिए दो लेके आती हूँ। एक अभी से सुबह से लेके दो बजे के बीच तक आता है और एक हमारा वीडियो छः बजे शाम से लेके दस बजे रात के बीच में कभी ना कभी आ ही जाता है। अब इस चावल के साथ ही डाली हूँ दो बड़े चम्मच बेसन, क्योंकि चावल में थोड़ा बाइंडिंग का काम करेगा। और फ्रेंड्स, इसमें अभी और भी चीज़ डालना बाकी है तो आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। जब तक मैं इसे आपको बना के ना दिखा दूं तब तक पहले वीडियो को समझ लीजिए, उसके बाद आप बनाइएगा। नहीं तो हो सकता है आपका मेहनत भी बर्बाद जाए। आप सोचेंगे काश बचा हुआ चावल का कुछ और ही कर लेती, क्यों बनाई ऐसा रेसिपी। तो आप पूरा वीडियो देख के उसके बाद बनाएंगे फ्रेंड्स।
तो देखिए, अभी इसमें बेसन डालने के बाद इसी बेसन चावल के साथ डाल देती हूँ दो चम्मच तेल। तो इसमें रिफाइंड तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ, क्योंकि इसमें कोई फ्लेवर नहीं होता है, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, पता नहीं चलेगा इसमें आपने तेल भी डाला है। अब सारे चीज़ को एक बार हमें मिक्स कर लेना है। और इसमें अभी और भी सामग्री डालना बाकी है तो वो मैं आगे दिखाऊंगी वीडियो में कि इसमें अब क्या डलेगा। तो फ्रेंड, सबसे पहले हमें इस मिक्सचर को डाल लेना है मिक्सी जार में। मिक्सी जार में इसे डालने के बाद इसमें दो से तीन चम्मच पानी का इस्तेमाल करना है। आप थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसे बारीक कीजिएगा। जितना पानी डाल के चावल अच्छे से पिस जाए उतना पानी का इस्तेमाल आप कर लीजिएगा। बहुत ज़्यादा गीला नहीं करना है, इस बात का आपको ध्यान देना है। और यदि चावल पीसते समय ज़्यादा गीला हो गया तो मैं आपको बताती हूँ कि इसमें क्या डालना है जो एकदम खस्ता बनेगा इसका नमकीन। तो एक बार मैं सारे चावल को नहीं डालती हूँ क्योंकि ये जार छोटा वाला ली हूँ। छोटा वाला जार में बहुत चिकना पिसता है, इसके लिए छोटा वाला ही जार का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब इसमें दो चम्मच पानी डाली थी, लेकिन जब चावल को पीस रही तो तो तीन चम्मच पानी इसमें आ रही, यानी चार से पाँच चम्मच पानी लग गया था हमें इतना चावल को पीसते हुए। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर चावल हमारा पीस चुका है और बहुत ही अच्छे से पिसा हुआ है, आप देख पा रहे हैं। सारा मसाला पहले डाल के आप पीसते हैं तो जो मसाला इसमें मोटा मोटा है, यानी कि जीरा, अजवाइन, तो सारे चीज़ साथ में पिस जाते हैं और आपको अलग से पीसने का कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि कम मसाला आप बारीक करेंगे तो वो बारीक नहीं होगा। और चावल में मिक्स करके आप चावल के साथ ही उसे पीसते हैं तो कम मसाला भी बहुत आसानी से बारीक हो जाता है। जब मसाले को आप बारीक करेंगे, जब इसका सेव नमकीन बनाएंगे तो वहाँ आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा। इसके लिए पहले इसमें मसाला मिक्स ज़रूर कीजिएगा। अब वापस से हमें इसमें थोड़ा पानी डाल के इसे भी पीस के तैयार कर लेना है। तो चलिए फ्रेंड, सारे चावल को पीस के दिखाती हूँ। चावल हमारा पीस चुका है। अब इसे भी निकाल लेना है बाकी के पीसे हुए चावल के पेस्ट के साथ। तो फ्रेंड्स, आपको गेहूं के आटे की सेव नमकीन बनाने हैं, बिना मशीन बिना सांचे का आपको रेसिपी चाहिए तो कमेंट कीजिएगा, मैं वीडियो का लिंक आपको दे दूंगी। और इस रेसिपी को भी आज मैं बिना मशीन बिना सांचे से बना के दिखाऊंगी, बचे हुए चावल के सेव नमकीन एकदम आसान तरीके से। तो फ्रेंड्स देखिए, अब इसमें एक चम्मच डाल देती हूँ मैदा। आपको डालना है यदि आपका चावल का पेस्ट जो है हल्का सा गीला सा हो गया है तो आप इसमें मैदा ज़रूर ऐड कर दीजिएगा एक चम्मच। चाहे तो आप इसके जगह पर गेहूं का आटा भी डाल सकते हैं, लेकिन कुछ ज़रूर डाल दीजिएगा जिससे कि ये चावल का है, पका हुआ चावल का है तो ये थोड़ा खस्ता बनेगा।
इसके लिए आप इसमें एक से दो चम्मच चाहें तो मैदा और चाहे तो एक से दो चम्मच गेहूँ का आटा, दोनों में से आप कोई भी चीज़ इसमें डाल लीजिएगा। और इसमें पहले बेसन डाली हुई हूँ। अब इसे खूब अच्छे से फेंटिए, फेंट के हल्का कीजिए, जिससे कि जब नमकीन आप बनाएँ तो खाना हल्का लगेगा, खाने में वो हार्ड नहीं लगेगा। अब इसमें प्यारा सा कलर लाने के लिए फ्रेंड्स डाल, डालना है एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची। इससे क्या होगा कि नमकीन तीखा नहीं बनेगा, लेकिन देखने में जब आप फ्राई करेंगे तो रेड रेड सा बहुत अच्छा लगेगा। आपको डालना है तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसे हल्दी वाले कलर का भी बना के तैयार कर सकते हैं। अब देखिए, अब जो हमारा है पेस्ट बहुत अच्छे से फिट चुका है और इतना गाढ़ा आपको रखना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं कीजिएगा, जैसा मैं बता रही हूँ वीडियो में बिल्कुल वैसा ही आपको करना है। बहुत ज़्यादा गीला कर देंगे तो नमकीन जो है आपका खस्ता नहीं बनेगा, हो सकता है सॉफ्ट ही बने। नमकीन बनाने के लिए यहाँ पर ली हूँ दूध का खाली पैकेट, आप नमक का ले सकते हैं, चिप्स का ले सकते हैं, कोई भी चीज़ का आप खाली पैकेट ले सकते हैं और चाहें तो आप सेव वाले सांचे से भी बना सकते हैं। सारे बैटर को इस पॉलीथीन में भर ली हूँ। अब सारे को एक तरफ से कर लेना है कोना के तरफ, और कोना में हमें लगाना है छोटा सा कट। आपको यदि मोटा मोटा गाठिया के जैसे बनाना है तो आप मोटा कट करेंगे, लेकिन ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स कि इसे पतला वाला ही सेव बनाइएगा, क्योंकि बचे हुए चावल का है। यदि आप मोटा मोटा बनाएंगे तो हो सकता है कि वो खाने में कुरकुरा ना बने, क्रिस्पी ना बने। तो यहाँ पर देखिए छोटा सा कट लगा दी हूँ। अब आपको दिखाती हूँ कि चेक कैसे करना है। आप इस तरीके से थोड़ा सा बना के देख लें तो देखिए बहुत ही अच्छा ये बन रहा है। तो अब इसे मोटा नहीं कट करना है, एकदम सही है। तेल को यहाँ पर डाल ली हूँ गर्म होने के लिए। और देखिए यहाँ पर गैस के फ्लेम को आपको कम नहीं रखना है, शुरू में आप तेज़ रखिए और तेल भी आपका अच्छा गर्म होना चाहिए, तभी जाके ये खस्ता बनता है। बहुत कम गर्म तेल में आप डालेंगे तो इसके अंदर बहुत ज़्यादा तेल चला जाएगा, ये एकदम चिपचिपा सा बन जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा से हमारा नमकीन जो है बन के तैयार हो रहा है। और इसे फ्राई करने का क्या तरीका है कि एक तरफ से अच्छे से फ्राई होने दीजिए, इसे टच नहीं करना है। जब तेल शांत हो जाए तब जाके नमकीन को दूसरे तरफ से पलट के और अच्छा रेड होने तक इसे फ्राई कीजिएगा। कम फ्राई कीजिएगा तो ये जब आप खाइएगा तो हो सकता है ये नरम लगे, कुरकुरा ना बने। तो अच्छे से आप इसमें कलर आने तक फ्राई कीजिएगा। तो फ्रेंड्स एक बार का नमकीन मैं आपको अच्छे से बना के दिखा देती हूँ। आप इसी तरीके से सारे बचे हुए चावल का डब्बा भर के नमकीन बना सकते हैं। इसमें जाएगा ही क्या, वैसे भी चावल बचता है तो आप लोग सोचते होंगे इसका क्या करूँ क्या करूँ। तो सबसे अच्छा ऑप्शन है, आप चाहें तो इसका पापड़ बना लें बचे हुए चावल का कुरकुरे बना के रख लें सन ड्राइड उसका भी रेसिपी हमारे चैनल पर है, आपको चाहिए होगा तो कमेंट कीजिए, मैं वीडियो का लिंक आपको दे दूँगी। बचे हुए चावल के फुल कचरी बना लें और चाहे तो सबसे अच्छा आप नमकीन बना के रख लें, सेव नमकीन। तो देखिए फ्रेंड्स, एक तरफ़ से हो चुका था, अब इसे दूसरे तरफ़ से पलट दी हूँ। बहुत अच्छे से इसे कम से कम एक बार फ्राई करने में सात से आठ मिनट का टाइम आपका जाएगा, तब जाके एक बार का आपका सेव नमकीन बन के तैयार होगा। तो देखिए बहुत अच्छे से ये फ्राई हो रहा है। तब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो फ्रेंड झटपट से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिएगा। और पहले से आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रखें, हमारे वीडियो को देखते हैं, हमें सपोर्ट करते हैं तो तहे दिल से धन्यवाद। उनके लिए, उसके लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया करती हूँ। यूँ ही अपना प्यार बनाए रखें फ्रेंड्स। अब देखिए धीरे धीरे से कलर आना शुरू हो चुका है, देखिए। और तेल देखिए एकदम शांत हो गया, अब तेल में उबाल नहीं आ रहा है। तब इस सेव नमकीन को आपको बाहर निकालना है और इसका कलर ऐसा ही होना चाहिए, डार्क कलर करके बहुत अच्छे से अलट पलट करते हुए आपको फ्राई करने हैं। जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाएगा तो ये एकदम खस्ता बन जाता है। इसे अच्छे से ठंडा करके आप किसी भी डब्बे में बंद करके आराम से रखिए और इसे खाइए। तो चलिए एक बार का और डाल देती हूँ। इसी तरीके से सारे को बनाने हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर डाल दी हूँ और वापस से एक तरफ से जब हो जाएगा तब इसे पलट के दूसरे तरफ से पकाना है। तो चलिए सारे बना लेती हूँ, उसके बाद आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर बन के तैयार है हमारा सेव नमकीन बचे हुए चावल का। आपका तोड़ के दिखाती हूँ कि ये कितना खस्ता बना है। देखिए देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा से। इसके आगे आपको बेसन के सेव नमकीन फीके लगेंगे तो आप ज़रूर बनाइए इस रेसिपी को, सभी कोई को अच्छा लगेगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलती हूँ अगले वीडियो में फिर से एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.